हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके घर पर भी एलपीजी सिलेंडर है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने एलपीजी गैस की केवाईसी को ऑफलाइन कैसे करोगे। पिछली वीडियो में हमने बताया था कि आप घर बैठे ऑनलाइन kyc कैसे करोगे, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने गैस की केवाईसी को ऑफलाइन कैसे करोगे। आज की इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखते रहना। साथ ही जिन लोगों की अभी तक केवाईसी नहीं हुई है उनकी सब्सिडी रुक चुकी है। जैसे ही आप अपनी केवाईसी को कंप्लीट कर देते हो तो आपकी सब्सिडी दोबारा से आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखते रहना और जो साथी चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। और इससे रिलेटेड भी हम कई वीडियो बना चुके हैं, उन सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके अपनी सब्सिडी को भी चेक कर सकते हो कि आपकी सब्सिडी किस खाते में आ रही है या नहीं आ रही। ये सारी जानकारी आप अपने घर बैठे ही पता लगा सकते हो। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज हम अपने गूगल को खोल लेते हैं। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कर रहे हो तो आप क्रोम ब्राउज़र खोल के वहाँ पे गूगल बार में आपको सर्च करना है माई एलपीजी। तो जैसे ही आप यहाँ पर माई एलपीजी को टाइप करते हो, टाइप करने के बाद इसे सर्च करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप my L P G dot in की वेबसाइट पर पहुँच जाओगे। आपको इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर तीन सिलेंडर देखने के लिए मिलेंगे, भारत गैस, एच पी गैस और इंडियन गैस। जो सा भी सिलेंडर है आपका, आपको उसी सिलेंडर के ऊपर क्लिक कर देना है। तो हमारा यहाँ पर इंडियन का है तो हम यहाँ पर इंडियन के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं इसी सिलेंडर पे। तो आपको भी इसी तरीके से क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइज आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाता है। अब अपनी केवाईसी को आप दो तरीके से कर सकते हो, एक ऑफलाइन और एक ऑनलाइन। तो आज की इस वीडियो में हम आपको ऑफलाइन बताएंगे। ऑनलाइन आपको कैसे करना है, आपको यहाँ पर रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पर अपने आईडी और पासवर्ड क्रिएट करके करना है। हमने वीडियो बना दिया है, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आपको ऑफलाइन करना है तो हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। आपको यहाँ क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में एक फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो ऑफलाइन केवाईसी का फॉर्म यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब आपको इसे फिल करना है। इस फॉर्म को आपको प्रिंट आउट करा के इसे आपको भरना है। आपको यहाँ पे कैसे भरना है, यहाँ पर आपको एक अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो को यहाँ पे चिपकाना है। फ़ोटो को चिपकाने के बाद आप यहाँ पर इस तरफ आओगे पर्सनल डिटेल में, आपको यहाँ पर मिस्टर या मिसेज यहाँ पर आपको लिखना है। उसके बाद दूसरा कॉलम आपका आता है यहाँ पर फर्स्ट नेम का। जो भी आपका यहाँ पर फर्स्ट नेम हो आपको इस कॉलम में फर्स्ट नेम डालना है। और यहाँ पर सेकंड कॉलम आता है मिडिल नेम और लास्ट नेम। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपना नाम डाल देना है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर गैस का कंज्यूमर नंबर होगा आपका, तो आपको कंज्यूमर नंबर डालना है। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको अपने आधार कार्ड के बेस पे डालनी है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आओगे, यहाँ पर आपका फादर नेम या सर नेम होगा, तो आपको अपना फादर नेम या सर नेम इस वाले कॉलम में आपको डाल लेना है। उसके बाद यहाँ पर मदर नेम आता है, आपको इस कॉलम में अपना मदर नेम डाल लेना है। उसके बाद आप नीचे आओगे इस बार सेक्शन में, एड्रेस सेक्शन में आपको आपके आधार कार्ड पर जो भी एड्रेस है आपको इन कॉलमों में अपना वही आधार कार्ड का एड्रेस में फिल कर देना है। और उसके बाद नीचे आओगे, यहाँ पर आपकी आइडेंटिटी प्रूफ में आपको यहाँ आधार कार्ड लिखना है और आधार कार्ड लिखने के बाद नीचे वाले कॉलम में आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद अगर आपके पास राशन कार्ड है तो आपको अपना यहाँ पर राशन कार्ड नंबर डाल देना है। तो इस तरीके से आप यहाँ डाल सकते हो। और नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन मिलता है नेम एंड सिग्नेचर का, तो आपको यहाँ पर अपना नाम और सिग्नेचर यहाँ पर डेट डाल देनी है। बस आपको इतना काम करना, बाकी का काम जो होगा वो आपकी गैस एजेंसी का होगा। तो आपको इस फार्म को लेके और इसके पीछे आपको आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी लेके अपने गैस एजेंसी पहुंच जाना है और वहां पर इस फॉर्म को जमा कर देना है।